हेलो फ्रेंड्स, आज की video में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप अपने YouTube video के लिए कोई भी video editing करते हैं काइनमास्टर से तो उसका resolution किस Size में रखना चाहिए, किस Size में अच्छा रहता है सबसे बेस्ट। तो फ्रेंड्स आज की video में इसी पे बात करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स उसके लिए सबसे पहले तो आपको यहाँ पे काइनमास्टर एप्लीकेशन ओपन करना होगा। आप देख सकते हैं कि मैं ओपन कर रखा हूँ। यहाँ पे प्लस के बटन पे क्लिक करना होता है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे एक ये जो फर्स्ट वाला रेशियो 69 का रेशियो, इस पर क्लिक कर लेना होता है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे फ्रेंड्स आपको यहाँ पे क्या करना होगा, यहाँ पे आपको मीडिया पे जाना होगा और जो भी आपने video रिकॉर्ड कर लिए YouTube के लिए, जो भी ट्यूटोरियल बना रखे हैं उसको क्या करना होता है फ्रेंड्स, यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ से हम कोई भी video एक सेलेक्ट कर लेते हैं और video सेलेक्ट करने के बाद से फ्रेंड्स आपको बताने वाला हूँ कि आप कैसे अपनी video का जो resolution होता है, Size होता है, किस Size में रख सकते हैं ताकि उस पर मतलब जो आपकी Video quality है बहुत ही अच्छा दिखे, कोई भी देखे तो कहे कि हाँ इस video की क्वालिटी बहुत अच्छा है। तो फ्रेंड्स इसके लिए देखिए हम यहाँ से video ले लिए हैं और video लेने के बाद से फ्रेंड्स ये video हमारा इतना बड़ा हो गया है और इसको क्या करेंगे आप एडिट करेंगे, यानी हम इस video को मान लीजिए यहाँ से एडिट कर रहे हैं और एडिट करने के बाद से फ्रेंड्स अब क्या करेंगे, देखिए हमारी video है इसको हम एडिट कर लेते हैं। जैसे आप नॉर्मली एडिट करते हैं इसे एडिट कर लीजिए। एडिट करने के बाद से क्या करना है हम आपको बताने वाले हैं। तो फ्रेंड्स देखिए ये हमारा जो video है कम्प्लीटली एडिट हो गया है और एडिट करने के बाद से फ्रेंड्स इसको क्या करना है, देखिए यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करना है और जैसे ही क्लिक करेंगे ये साउंड जो होता है फ्रेंड्स यहाँ पे ऑडियो पे गए और इसको स्क्रॉल करना है, ये जो साउंड होता है इसको जीरो कर दे और ओके कर देना है। और फ्रेंड्स अब बारी आती है अब इसको किस resolution में सेव करना चाहिए ताकि YouTube पे आपकी जो क्वालिटी है अच्छा दिखे, कोई भी अगर प्ले करे तो अच्छा दिखे उनको और अट्रैक्टिव लगे आपकी video. तो फ्रेंड्स यहाँ पे सबसे बेस्ट आपको यहाँ पे शेयर पे क्लिक करना होता है। आपको पता ही है कि हाँ शेयर पे क्लिक करके इसको सेव किया जाता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारी resolution खुल जाएगी आपके मोबाइल के हिसाब से, जो भी सपोर्ट करता होगा आपका मोबाइल फ़ोन जिस resolution को है तो सारी resolution यहाँ पे आपके फ़ोन में यहाँ पे काइनमास्टर में दिख जाएगा। तो आप देख सकते हैं हमारी जो फ़ोन है इसमें कई सारी resolution सपोर्ट करता है। तो यहाँ पे 360 पिक्सल और यहाँ पे HD 540 pixel, HD 720 pixel, यहाँ पे फुल HD 1080 pixel, यहाँ पे ऊपर QHD 1440 pixel, यहाँ पे ये लिखा हुआ है resolution. और यहाँ पे फ्रेम रेट देख सकते हैं 30 लिखा हुआ है, 25, यहाँ पे 24, 15, 12 इतना लिखा हुआ है। तो फ्रेंड्स आपको कौन सा सेलेक्ट करना चाहिए कौन सा नहीं सेलेक्ट करना चाहिए आज हम इस video में आपको बताने वाले हैं। तो फ्रेंड्स अगर आप YouTube के लिए video बनाते हैं तो आपको यहाँ पे ध्यान देना होगा कौन सी resolution सेलेक्ट करना होगा ताकि आपकी जो भी video होती है फ्रेंड्स आप पब्लिश करते हैं YouTube पे तो YouTube क्या करता है आपकी जो भी video होता है उसका resolution अलग अलग Size में वो कर देता है, यानी कई Size में वो बना देता है ताकि जो भी बंदा अगर YouTube पे आए और अलग अलग Size में देखना चाहता है तो आपकी video को Size वो अलग अलग कर देता है ताकि वो अपनी पसंद के Size में उस video को देख सके। तो इसके लिए आपको क्या करना होता है फ्रेंड्स, यहाँ पे Size अच्छी क्वालिटी का सेट करना होता है तो कैसे सेट कर सकते हैं, कौन सा क्वालिटी आपके लिए बेटर रहेगा। फ्रेंड्स अगर आपका फ़ोन कम सपोर्टेड है, अगर ज़्यादा साइज का, ज़्यादा बड़ा साइज का नहीं सपोर्ट कर पाता है तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पे 700 HD 720 pixel दिखता है, इसको सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे 25 का जो फ्रेम रेट होता है इस पर सेलेक्ट कर लेना है। अगर आपका फ़ोन ज़्यादा सपोर्ट नहीं करता है, ज़्यादा हाई क्वालिटी का सपोर्ट नहीं करता है तो। अगर आपका फ़ोन ज़्यादा सपोर्ट करता है तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे जो फुल HD होता है इस पर सेलेक्ट करके और इसका जो फ्रेम रेट है 25 ही रहने दे, इस पर रिकॉर्ड कर सकते हैं, यानी इस पर आप अपने video को एक्सपोर्ट कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं। अगर आपका फ़ोन और ज़्यादा सपोर्टेड है तो आपके लिए सबसे बेस्ट है फ्रेंड्स। यहाँ पे देखिए ये जो 1440 पिक्सल और इसका फ्रेम रेट आप कर दीजिएगा 30 यानी 30, इस पर सबसे बेस्ट रहेगा। लेकिन अगर आप चाहते हैं तो इस पर भी कर सकते हैं, फुल HD 1080 pixel 30 frame rate कर देना है, इस पर सबसे बेस्ट रहेगा। ना ही एकदम हाई क्वालिटी होगा और ना ही एकदम से लो क्वालिटी होगा और इस पे आपकी Video quality बहुत ही शानदार हो जाएगा और YouTube जिस भी फॉर्मेट में करना चाहेगा वो कर सकता है आपकी video में, और जो भी ऑडियंस उस video को देखना चाहेंगे, जिस भी फॉर्मेट में देखना चाहेंगे, उनको वहाँ से YouTube provide करा देता है। तो इस तरह आप अपनी video को क्वालिटी सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए फुल HD पे सेलेक्ट करने के बाद से फ्रेंड्स आपको यहाँ पे फ्रेम रेट 30 कर लेना है और इसको क्या करना है, सिंपली अपने डिवाइस में यहाँ से इसका जो Size होता है फ्रेंड्स ये भी आपको देख लेना है। यहाँ पे देखिए बिट रेट आपको ये भी देख लेना है कौन सी बिट रेट में आपकी जो video है सेव हो। तो आपको यहाँ पे कम से कम यहाँ पे रखना चाहिए मीडियम में, यहाँ पे ना ही हाई करना है और ना ही लो, मीडियम में रहेगा तो आपकी Video quality अच्छी आएगी। तो देखिए हमारा ये video 10 MB का हो गया। अब इसको क्या करेंगे फ्रेंड्स, एक्सपोर्ट पे क्लिक करके यहाँ से हम अपनी video को अपने फ़ोन में सेव कर लेंगे। सेव करने के बाद से फ्रेंड्स अब आपको कुछ करना नहीं, सिंपली आप जैसे नॉर्मली आप यूट्यूब पे अपनी video को अपलोड करते हैं वैसे ही अपलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की video में बस इतना ही। I hope ये video आपको पसंद है। video पसंद है तो video को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम।